रिफ्यूस की माने तो क्या सच में कॉलेज में नहीं है एक्स्पिरियंस फेकल्टी डीवाई पार्टल इतना बड़ा नाम जो ट्रस्ट और लेगिसी को दर्शाता है पर क्या अजिंक्य डीवाई पार्टल इनिवरसिटी उस ट्रस्ट को बरकरार रखने में असमर्थ है अजिंक्य डीवाई पार्टल इनिवरसिटी क्या अपनी फीस को जस्टिफाई नहीं कर पा रहा है ऐसी ही सवालों को मद्य नज़ा रखकर आईए आज करेंगे अजिनके डिवाई पार्टल यूनिवर्सिटी का रियालिटी चेप हेलो गाईज, वेलकम बाप टू आज चैनल मैं लविश कॉलेज एडीन की तरफ से आई हूं जिनके डिवाई पार्टल यूनिवर्सिटी का रिव्यू लेकर आज हम बात करेंगे कॉलेज के बेक्ग्राउंड, एप्रूवल्स, लोकेशन, कोर्से, फीस, इन्फरा, कैंपस लाइफ और प्लेस्मेंट्स के बारे में जिनके डिवाई पार्टल के बेक्ग्राउंड की बात करें तो इसका इस्टाबलिश्मेंट हुआ था 2015 में यानि अभी कुछ वक्त पहले ही, पर देखना ये है कि डिवाई पार्टल के दूसरे कैंपसे की तरह ये कैंपस क्या-क्या बैंचमार्क्स इस्टाबलिश कर पाया है जिनमें से एक टाइप की बात करें तो वो इन्होंने किया हुआ है संस्टोन से संस्टोन एड युनिवरसिटी स्टूनेट्स के लिए कुछ सर्टिफिकेशन और ट्रेनिंग प्रोवाइड करता है जिससे आने वाले वक्त में उन्हें कॉर्पोरेट रेडी बनने में हेल्प मिल जाती है आगी इस वीडियो में हम और भी जानेंगे संस्टोन और उसके प्रोग्राम्स के बारे में बाकि अभी जान लेते हैं अजिनके डिवाइपाटल युनिवरसिटी के एप्रूवल्स के बारे में Approvals की बात की जाए तो University UGC Approved है AICT से Approved है साथ ही University को नाक A Grade भी मिला हुआ है Location की बात करें तो University Education Hub में Located है जिसका पूरा एड्रेस आप स्क्रीन पर देख सकते हैं यहां पहुचना जादा मुश्किल नहीं है क्योंकि आपको Easily Public Transport मिल जाता है अब बात करते हैं University में Available Courses की जिसमें देखना यह है कि आपका मन पसंद कोर्स यहां Available है भी या नहीं University, School of Management, IT, Design, Hotel Management, Engineering, Architecture, Law, Liberal Arts, Firm and Media and PhD Fields में Courses Provide करता है अगर बात करें इसके Courses की तो MBA, BCOM, BCA, MCA, BLLB, LLB, LLM जैसे और भी काफी Courses Available हैं जिनकी पूरी जानकारी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं अब courses को easily समझने के लिए courses को fields में divide किया गया है जैसे कि School of Management, School of Information Technology, School of Design, Hotel School of Management, School of Engineering, School of Architecture, Law, Liberal Arts, Film and Media and PhD यहां लगभग सभी professional courses available हैं जैसे कि BBAP, CAP, Tech, MBA and many more और सुने पर सुआगा हो जाता है Sunstone Edge Program से इनका tie-up क्योंकि Sunstone 14 plus certifications offer करता है in the in-demand skills like digital marketing, business analytics and many more साथ ही student के पास अपनी interest के according career track choose करने का भी option है So simple CD भाषा में कहें तो college degree से बिलकुल अलग है जिसके लिए आपको हर साल लगभग 1,15,000 से लेकर करेब 7,000,000 तक खर्च करना होगा जिसमें काफी तरह की scholarships भी available है जिनकी पूरी जानकारी के लिए आप हमें हमारे नीचे दिये गया help line number पर call या whatsapp कर सकते हैं इंफ्रा की बात करें तो campus overall 110 acres में फैला हुआ है lush green campus है जिसमें लगभग सारी ही facilities like classrooms, computer labs, cafeteria, auditorium, transport facilities, sports facilities, library and और भी सारी ही facilities almost available है library में books का अच्छा खासल stock है तो आपको books के terms में भी कोई problems नहीं आती साथ ही e journals भी available है sports की बात करें तो cricket, volleyball, basketball, football के लिए अलग-अलग grounds भी available है hostels में girls और boys के लिए separate hostels available है just making mess, laundry जैसी almost हर necessary facility available है अब बात करते हैं campus life के campus life के बात की जाए तो university काफी events time to time conduct करवाती रहती है जैसे annual functions, first और साथ ही university में बच्चों के overall development के लिए industrial visits, group discussions भी करवाय जाते हैं साथ ही university में काफी तरीके के clubs भी available है तो overall campus life के ratings intellectual way से काफी अच्छी है अब बात करते हैं university के most important part यानी के placements के बारे में placements के बात की जाए तो campus का highest package अप्रोक्स 40 लाक्स पर एनम है और वही average package around 6.5 लाक्स पर एनम तो अब वीडियो कॉंक्ल्यूट करने से पहले जान लेते हैं कुछ pros and cons अजिंकर डिवाई पाटल के facts और figures के अधार पर देखे तो infra ठीक ठाग है, placements अच्छी है Sunstone Age program के काफी benefits है बस कमी रह गई है थोड़ी से campus life में जिसे और ज़्यादा ठीक किया जा सकता है तो अगर आप भी यहाँ admission लेना चाहते हैं या फिर scholarship से जुड़ी और college से जुड़ी कोई भी जानकारी लेना चाहते हैं तो आप हमें हमारे नीचे दिये गए help line number पर call या whatsapp कर सकते हैं अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को like करें